अगर उसकी चिंता हम और आप पढ़े लिखे लोग नहीं करेंगे तो उसकी यात्रा करेगा कौन? आजादी की लड़ाई में भी कुछ पढ़े लिखे लोगों ने ही अगुवाई की थी, तभी वो लड़ाई लड़ी गई थी और उसमें मीडिया ने साथ दिया था। वो तमाम बड़े नाम हैं जिनको हम मीडिया का आदर्श कहते हैं। इसलिए बस मैं आज आप लोगों से मिलने आया था और अपील करने के लिए आया था कि आप लोग हमारी मदद करिए और हमारा साथ दीजिए। डॉक्टर CP Rai हूँ, उत्तर प्रदेश कांग्रेस पार्टी का मीडिया डिपार्टमेंट का चेयरमैन हूँ और इस यात्रा के लिए जो मीडिया कमेटी बनाई गई उसका भी चेयरमैन हूँ मैं। मैं अभी चंदौली से चलकर यात्रा के साथ चल करके यहाँ तक आया हूँ। अभी पीछे संगीपुर में यात्रा रुकी हुई थी, जहाँ हमारे राष्ट्रीय चेयरमैन जयराम रमेश की प्रेस वार्ता थी। उसके पहले लालगंज में सभा थी, विशाल जनसभा हुई है। खैर, मैं मुद्दे पर आता हूँ। राहुल जी न्याय यात्रा लेके चले हैं। पहले भारत जोड़ो यात्रा थी, अब भारत जोड़ो न्याय यात्रा है। तमाम तरह का अन्याय देश में है, उस अन्याय के खिलाफ लड़ने की यात्रा है। संविधान और लोकतंत्र बचाने की यात्रा है। राहुल जी की यात्रा कल रायबरेली की तरफ आएगी। मैं आप लोगों से मिलने आया था और अपील करने आया था कि आप सब लोग इस यात्रा का साथ दीजिए। ये यात्रा देश और संविधान को बचाने की यात्रा है। ये दस, ये यात्रा किसान और जवान को बचाने की यात्रा है। ये यात्रा इस देश की अस्मिता को बचाने की यात्रा है। देश की विषय विदेश नीति बर्बाद हो गई है, देश की अर्थव्यवस्था बर्बाद हो गई है, चार गुना कर्जा हो गया है मोदी जी की सरकार में देश पर। चीन ने 2200 किलोमीटर हमारे देश में कब्जा कर लिया है। बेरोजगारी 45 साल से सबसे चरम पर है। जिस महंगाई के नाम पर मोदी जी आए थे वो आसमान छू रही है। रुपए को कह के आए थे कि रुपया डॉलर के मुकाबले बराबर हो जाएगा, वो पाताल में चला गया है। तीस रुपये पेट्रोल देने का वादा करके आए थे, आप देख रहे हैं पेट्रोल कहाँ पर है। तो इन सारे मुद्दों को, विदेश नीति का हालत यह है कि हमारे अड़ोसी पड़ोसी सारे देशों से हमारे रिश्ते बिगड़ गए हैं और छोटे छोटे देश हमको आंख दिखा रहे हैं। तो क्या भारत इतना कमजोर था? जिस बांग्लादेश को हमने बनाया वो हमसे दूर होता जा रहा है। हर बुरे वक्त में जिस रूस ने हमारा साथ दिया वो पाकिस्तान की तरफ बढ़ता जा रहा है। तो विदेश नीति हो, देश नीति हो, आर्थिक नीति हो, सामाजिक नीति हो, सुरक्षा नीति हो, रोजगार नीति हो, स्वास्थ्य की नीति हो, शिक्षा नीति हो, सारे ही फ्रंट पर यह सरकार पूरी तरह फेल हो गई है। सवाल हमारा आपका तो ही है, हमारे आने वाली पीढ़ियों का सवाल है। अगर आज जीडीपी का पचासी परसेंट देश पर कर्जा है, हमारा जब कोई बच्चा पैदा होता है करीब डेढ़ लाख कर्जा लेके पैदा होता है। इससे थोड़ा ही ज़्यादा कर्जा हो जाने पर श्रीलंका में दिवालियेपन के कगार पहुंच गया श्रीलंका, और आपने देखा कि वहां क्या हुआ। हमको इस देश को सारे हालात से बचाना है। हमारी आपकी जिम्मेदारी है कि हम आप मिलकर के अपनी अपनी भूमिका अदा करें। मैं आपसे अपील करने आया हूं कि राहुल गांधी जी की यात्रा में साथ दीजिए। कल राहुल गांधी जी की यात्रा थोड़ी सी स्थगित करनी पड़ी थोड़ी देर के लिए सुबह, क्योंकि उनके ऊपर कोई 2018 में किसी ने केस कर दिया था।
जिसमें कल उनको अदालत में पेश होना है सुल्तानपुर में, इसलिए वो यात्रा दो बजे से शुरू होगी फुर्सतगंज से, और उसके बाद की यात्रा के सारे प्रोग्राम आपको मिल गए होंगे, और नहीं मिले होंगे तो सुशील पासी जी जो हमारे प्रदेश के उपाध्यक्ष हैं, प्रवक्ता भी हैं, वो आपको उपलब्ध करा देंगे। मैं बस आप सबसे हाथ जोड़ करके विनती करता हूं कि मेन मीडिया, अडानी अंबानी का मीडिया तो हमारा साथ नहीं दे रहा, देने वाला भी नहीं है, लेकिन आप सब लोगों से अपील करता हूं कि जैसे पूरे देश में पीछे से सारी सोशल मीडिया ने, छोटे छोटे टीवी चैनल ने, छोटे अखबारों ने इस यात्रा को बहुत बड़े पैमाने पर साथ दिया है और इसका प्रचार प्रसार किया है, उसी तरह से इस यात्रा का आप लोग भी साथ दीजिए। बस मैं ये अपील करने, ये विनती करने आया हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।